दोस्तों, आप भी सोचते होंगे कि एक best video editor अपने Android phone के लिए कौन सा है। तो दोस्तों, ये मैंने काफ़ी सर्च किया और मुझे रिजल्ट मिला जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों, कई लोग अभी तक काइनमास्टर एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं और उससे अपने Android phone में वीडियो edit करते हैं और हो भी जाती है, काफ़ी best video edit हो भी जाती है। मगर दोस्तों, इस एप्लीकेशन में मुझे जो फीचर्स चाहिए, कुछ advance level की एडिटिंग जो मुझे करना है, तो दोस्तों इस एप्लीकेशन में वो पूरी तरह से नहीं हो पाती। तो दोस्तों, यही सब कुछ सोचकर मैं सोच रहा था कुछ कोई इससे भी बेस्ट और एडवांस एप्लीकेशन मिले, जैसे कि मैं अपने mobile में ही एक advance video edit कर सकूं। तो दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों मैं आपके लिए एक ऐसा एप्लीकेशन बताने वाला हूँ और दोस्तों इस एप्लीकेशन में आपके लिए जो फीचर्स मिलेंगे हो सकता है किसी दूसरी एप्लीकेशन में ना मिले और ये आपके लिए best video editor भी बन जाए। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है capcut एप्लीकेशन। इसे दोस्तों जब मैंने ट्राई किया तो बहुत ही शानदार लगा और इसमें जो मुझे फीचर्स मिले और इसके अलावा कोई दूसरी एप्लीकेशन भी मैंने वीडियो एडिटर एप्लीकेशन का यूज किया, उनमें भी मुझे इस तरह के फीचर्स नहीं मिले। तो दोस्तों, आप एक बार ये ट्राई जरूर कीजिए और इसके पूरे basic features को मैंने इसी तरह से आपको explain Kiya है और साथ में कुछ advance features भी हैं जो मैंने आपके लिए बताए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के साथ में अंत तक बने रहिए अगर आप एक best video editor की खोज में है तो। तो इस वीडियो के साथ में दोस्तों अंत तक बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल subscribe जरूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर जैसे कि आप capcut एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, जो कि यहाँ पर मैंने कुछ वीडियो को edit भी किया था, तो यहाँ की ये लिस्ट शो हो रही है। अब यहाँ पर आपको अगर वीडियो स्टार्ट करनी है तो सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना होगा। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आपके स्टोरेज में जो भी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हैं वो सभी यहाँ पर शो हो जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वीडियोज़ की यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट है। अगर आपको फ़ोटो चाहिए, इमेजेस चाहिए तो आप यहाँ से अपने जो भी स्टोरेज के इमेजेस वगैरह हैं वो यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके सामने यहाँ पर स्टॉक वीडियोज़ का ऑप्शन भी आ जाता है और आपको पहले ये डाउनलोड करने होंगे। हो सकता है आपके लिए नॉर्मल इंटरनेट इसमें कनेक्ट ना हो पाए और आप डाउनलोड ना कर सकें। इसके लिए दोस्तों आपको वीपीएन वगैरह का यूज़ भी करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर हमारे लिए एल्बम का ये जो ऑप्शन है, एल्बम के ऑप्शन से भी आप यहाँ पर अपना जो भी स्टोरेज में वीडियोज़ वगैरह या जो भी डेटा आप लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। तो सिंपल हमारे लिए यहाँ से कोई भी एक इमेजेस या वीडियोज़ वगैरह हम यहाँ पर ले लेते हैं।
जैसे कि ये वीडियो हम यहाँ पर ले लेते हैं और ये ऐड बटन है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं।
अब यहाँ पर आपका फुल वीडियो यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों इसके basic features काफ़ी हैं, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं शो करना चाहूँगा ऊपर की ओर से। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका ये जो क्रॉस बटन है इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो आप प्रोजेक्ट से बाहर चले जाएंगे, इसलिए आपको इसे क्रॉस नहीं करना अगर आप वीडियो को edit कर रहे हैं उस टाइम पर। अब यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है आपका 720 जो क्वालिटी लिखी है। आपको अगर अपनी वीडियोस को हाई क्वालिटी में एक्सपोर्ट करना है तो 1080 पिक्सल पे रख सकते हैं, या फिर आप नॉर्मल क्वालिटी जो कि 720 क्वालिटी में आप बनाना चाहते हैं वो यहाँ पर आप ले सकते हैं। फ्रेम रेट अगर आपको 25 फ्रेम में एक्सपोर्ट करना है तो ठीक है, वरना आप 30 फ्रेम पर सेलेक्ट करके आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक्सपोर्ट का ऑप्शन आ जाता है, तो एक्सपोर्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपकी वीडियो edit होने के बाद आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
यहाँ पर दो ऑप्शन और हैं, अंडो और रेडो। और अगर आप कोई भी एक्शन को रिकवर करना चाहते हैं तो आप अंडो और रेडो का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है इसके द्वारा आप अपनी किसी भी वीडियोस को फुल स्क्रीन में प्ले कर सकते हैं और नॉर्मल स्क्रीन में आने के लिए आपको वही ऑप्शन को प्रेस करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ और ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि म्यूट क्लिप ऑडियो। अगर आपकी वीडियोस का पूरा जितने भी आपके पार्ट्स हैं, जैसे कि हो सकता है आपने एक वीडियो ली है या इससे ज़्यादा और भी वीडियोस हैं, तो सभी वीडियोस के अगर आपको साउंड ऑफ करने हैं तो आप सभी को एक बार में ही म्यूट कर सकते हैं, और अगर आपको सभी वीडियोस को अनम्यूट करना है तो अनम्यूट भी आप यहाँ से कर सकते हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है कवर। इसका क्या यूज़ है दोस्तों? कवर का यूज़ आपका कोई भी वीडियो का अगर बीच का कोई भी पार्ट अच्छा लग रहा है, जैसे कि कोई इमेज, जैसे कि आपके लिए मान लीजिए कि इस टाइम का इमेज आपका कोई अच्छा आ रहा है, मगर उसके लिए आप वीडियो के फ्रंट में शो करना चाहते हैं, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी पार्ट आपको चाहिए, जिस जगह का इमेज आपको चाहिए उस जगह आपको अपने टाइमलाइन पर वीडियो रखनी होगी और आपको वो सेव का बटन क्लिक कर देंगे तो आपका वो उतना जो इमेज सेव होगा वो आपके वीडियो के स्टार्ट में ऐड हो जाएगा और कवर के रूप में जब भी वीडियो आप प्ले करेंगे तो सबसे पहले आपका वही इमेज शो होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप यूज़ टेम्पलेट का ये जो ऑप्शन है, यहाँ से भी अगर आप कोई कवर इमेजेस वगैरह डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो डाउनलोड करके भी यूज़ कर सकते हैं। ऐड टेक्स्ट का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो आप कोई भी टेक्स्ट वगैरह भी ले सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए हमने यहाँ पर कवर में ये सब्सक्राइब लिख लिया है, ओके। जैसे कि हमने एग्जांपल में यहाँ पर येलो कलर का टेक्स्ट कर लिया है और जितनी भी साइज़ वगैरह रखना है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, ऑपेसिटी जितनी भी रखना है वो रख सकते हैं। आपको सेव बटन पर क्लिक कर देना है, तब आपका यहाँ पर वो आपका कवर में जो हमने सब्सक्राइब लिखा है वो अभी शो नहीं होगा। जब आप वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेंगे उसके बाद आपका कवर वो यहाँ पर वीडियो के स्टार्ट में शो होगा जब आप प्ले करेंगे उसे तब, ठीक है। जैसे कि आपको ये वीडियो है, अब वीडियो को जब आप टच करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन एनेबल हो जाते हैं। इन ऑप्शन को भी आप समझेंगे। अगर आप इस वीडियो को अगर आप अनसेलेक्ट कर देते हैं तो आपके अलग ही ऑप्शन आते हैं और सेलेक्ट करने के बाद आपके अलग ऑप्शन यहाँ पर आने लगते हैं। अब यहाँ पर इनका क्या यूज़ है, जैसे कि अगर आप वीडियो को कट करना चाहते हैं या फिर उसमें क्या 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 ऑप्शन या क्या क्या चेंजेस करना चाहते हैं तो आप जब सेलेक्ट करेंगे इस वीडियोस को तो आपके सामने वो ऑप्शन आ जाते हैं और इन ऑप्शन के द्वारा केवल अपनी सेलेक्ट की गई वीडियो क्लिप पर जो अप्लाई करना चाहते हैं वो सब कुछ आप इन ऑप्शन के द्वारा कर सकते हैं। अब आपका लास्ट में यहाँ पर आ जाता है इस एप्लीकेशन का लोगो। अगर आप चाहें तो इसे रहने रहने दे सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसे सेलेक्ट करके डिलीट भी कर सकते हैं। ठीक। अब यहाँ पर दोस्तों आपका जो प्लस बटन है इस पर क्लिक करेंगे तो आपके जो वीडियो एक्स्ट्रा आपको चाहिए तो वो वीडियो आप यहाँ से दोबारा ले सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मैं एग्जाम्पल के लिए ये वीडियो ले लेता हूँ और यहाँ पर ऐड कर देता हूँ तो हमारा ये नेक्स्ट वीडियो भी यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि दो वीडियोज़ यहाँ पर हमने ले लिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपका ये जो वीडियोज़ हैं, अगर आपके ये ये टाइमलाइन छोटी लग रही हैं काफ़ी, अगर आप इन्हें दो फिंगर्स की मदद से अगर आप इन्हें स्ट्रेच करना चाहें तो उतना जितना चाहें आप उतना स्ट्रेच भी कर सकते हैं, जिससे कि आपको अपने वीडियो को कट करने में या कोई भी इफेक्ट वगैरह देने में आपको आसानी हो जाए।
तो मैं इसे फ़िलहाल छोटा कर देता हूँ। अब दोस्तों जो नेक्स्ट फीचर्स है वो है ट्रांजिशन। तो ये क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो छोटा सा बॉक्स दिख रहा है दो वीडियोस के बीच में, जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कई तरह के ट्रांजिशन आ जाते हैं। हो सकता है आपके सामने इंटरनेट कनेक्शन की प्रॉब्लम आ रही हो, तो सबसे पहले आपको इंटरनेट कनेक्ट करने के बाद में यहाँ पर इन्हें डाउनलोड करने होंगे और उसके बाद आप इनका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी कुछ इफेक्ट डाउनलोड कर लिए हैं, मेरे पास कई सारे हैं मगर इनके थंबनेल अभी शो नहीं हो रहे हैं। हो सकता है कोई और प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि अभी मैंने इंटरनेट डिस्कनेक्ट कर दिया इस वजह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब मैं जब मैंने ये वीडियो प्ले की तो एक वीडियो के बाद में जैसे ही दूसरा वीडियो आता है इसके बीच में कोई भी इफेक्ट नहीं आता। अब मैं चाहूँ तो इनके बीच में जो भी इफेक्ट देना चाहूँ वो यहाँ पर जो मैंने डाउनलोड किया है वो दे सकता हूँ। देखिए मैंने पहला ही इसमें जो इफेक्ट दिया है वो किस तरह से दूसरी वीडियो को शो कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों आपके लिए जो भी इफेक्ट जिस टाइप में चाहिए वो आप यहाँ पर इन दोनों के बीच में, दो वीडियोस के बीच में आप ट्रांजिशंस दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मेरे सामने कई सारे इफेक्ट हैं और मैंने अभी कुछ डाउनलोड कर लिए और कुछ अभी नहीं भी हुए हैं, कुछ अधूरे हैं, शायद ये डाउनलोड नहीं हुए हैं। तो यहाँ पर जो मेरे पास है मैं इनका यूज़ कर सकता हूँ। इसी तरह से दोस्तों सबसे पहले आपको ये डाउनलोड करने होंगे और इनका यूज़ आप दो वीडियोज़ के बीच में अपने वीडियो को बेस्ट बनाने के लिए कर सकते हैं।
और अब आपका जो नेक्स्ट फीचर्स हैं वो नीचे के जो बाकी फीचर्स हैं इनके बारे में जान लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपका सबसे पहले जो फीचर्स है जैसे कि आपका सीजर का ऑप्शन है, जैसे कि आपका जो जहाँ पर कर्सर रखा है उस जगह का पार्ट ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा अगर आप सीजर्स के ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो, ठीक है। अब जैसे कि आपका कर्सर यहाँ पर रखा है तो आप एडिट का ये जो ऑप्शन है सीजर का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए दूसरा क्लिप ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है। और अगर आप मैनुअली भी सिलेक्ट करना चाहें तो आप मैनुअली भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे कि आपको कोई पार्ट अपनी वीडियोज़ का कट करना है तो मान लीजिए कि आपका ये पार्ट है और उसे जब आप सेलेक्ट करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर कुछ और ऑप्शन आ जाते हैं, मगर इससे पहले हम यहाँ के जो बेसिक और भी नॉर्मल फीचर्स हैं उनके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर ये जो ऑडियो ऑप्शन है हम इसे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर साउंड में आप क्या-क्या ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं तो वो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ऑडियो में आप क्या-क्या कर सकते हैं, जैसे कि साउंड है, साउंड पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके लिए सबसे पहले हो सकता है कि म्यूजिक वगैरह डाउनलोड करना पड़े, तो यहाँ पर अगर आप एक्स्ट्रा म्यूजिक वगैरह यूज़ करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आपको पहले डाउनलोड करके उनका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका इफेक्ट। अगर आपकी किसी वीडियो क्लिप के साउंड में उसमें आपको इफेक्ट वगैरह देना है तो वो भी दे सकते हैं। अब दोस्तों आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट ऑप्शन क्या है, इसको जब आप सेलेक्ट करेंगे तो अगर आपके लिए अपनी जो एडिट कर रहे हैं जिस वीडियो को, उस वीडियो में अगर आपको कोई दूसरा वीडियो का सॉन्ग चाहिए या म्यूजिक चाहिए तो आप वो यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे लिए यहाँ से किसी एक वीडियो का साउंड ले लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मैं इस वीडियो को साउंड ले लेता हूँ जो कि एक महाराज जी की है, तो इसको मैंने सेलेक्ट किया और इंपोर्ट साउंड ओनली ये ऑप्शन आ रहा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो देख सकते हैं केवल उसी वीडियो का साउंड आ चुका है, ठीक है, जो कि वीडियो नहीं है, केवल साउंड अकेला ही आया है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। अगर आप अपनी वीडियो में वॉइस ओवर करना चाहते हैं, किसी भी तरह की वॉइस वगैरह रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसे रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों टेक्स्ट। टेक्स्ट में दोस्तों आपको अपने कोई भी टेक्स्ट वगैरह अगर यहाँ पर करना हो
जैसा कि एग्जांपल के लिए दोस्तों यहाँ पर हमने ये टेक्स्ट लिख लिए हैं, ठीक है, और इनके साथ में आपके जो भी स्टाइल वगैरह, जो भी इफेक्ट वगैरह अगर आप यूज़ करना चाहते हैं वो आसानी से यूज़ भी कर सकते हैं। देख सकते हैं काफ़ी सारे इफेक्ट हैं, साइज जितना रखना है वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इफेक्ट वगैरह अगर चाहिए तो पहले आपको डाउनलोड करने होंगे, एनिमेशन वगैरह चाहिए हो या बबल्स वगैरह चाहिए तो ये सब कुछ पहले आपको डाउनलोड करने होंगे। तो यहाँ पर मेरे इस एप्लीकेशन में कुछ इफेक्ट वगैरह, कुछ एनिमेशन वगैरह डाउनलोड भी मैंने ऑलरेडी कर लिए हैं, तो मैं चाहूँ तो इनका यूज़ भी कर सकता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन, तो मेरे पास यहाँ पर कुछ इफेक्ट वगैरह मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिए हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो सबसे पहले आपको ये डाउनलोड करने होंगे। और यहाँ से जैसे कि आपके इन एनिमेशन है, आउट एनिमेशन है, जैसे कि ये टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट को जब मैं यहाँ पर कोई भी इफेक्ट लेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना फास्ट आ रहा है। अगर आपको इसकी स्पीड थोड़ा और कम करना है तो ये देख सकते हैं कम हो गई, और फास्ट करना हो तो और फास्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अपनी इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन की स्पीड को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये लूप में है आपका कि आउट एनिमेशन और इन एनिमेशन में हो सकता है कि ये एक बार में ही वर्क कर जाए, एक ही एनिमेशन, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों आपका यहाँ पर स्टिकर। स्टिकर में दोस्तों आपको जैसे कि एड टेक्स्ट के साथ में अगर आपको आपके लिए कोई स्टिकर्स वगैरह अगर चाहिए हो, जैसे कि टेक्स्ट टेम्पलेट्स वगैरह आपको चाहिए हो तो आपको ये भी डाउनलोड करने होंगे। तो यहाँ पर ये मेरे पास डाउनलोड अभी नहीं है। अब दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन है ऑटो कैप्शन। ऑटो कैप्शन क्या है दोस्तों, अगर आपकी वीडियो इंग्लिश में है, अंग्रेजी में है, तो अगर आप चाहें तो उसके ऑटो कैप्शन ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप हो सकता है कि आपकी वीडियोज़ में जो साउंड आ रहा है उस साउंड को आपका इंटरनेट के द्वारा ऑटोमेटिक डिटेक्ट करे और उसके बाद आपकी जो, जो कैप्शन है ऑटोमेटिक इस वीडियो में ऐड हो जाए। तो इसको आपको ट्राई करके देखना होगा। मैं फाइनली नहीं कह सकता कि इसके साथ में और क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों स्टिकर्स। स्टिकर्स में आपके लिए जो भी स्टिकर वगैरह चाहिए हो तो पहले आपको इन्हें डाउनलोड करना होगा। मेरे पास कुछ स्टिकर्स भी हैं यहाँ पर, ये देखिए मेरे पास दो तरह के स्टिकर यहाँ पर मेरे पास आ चुके हैं, जैसे कि ये अलग है। स्टिकर्स वगैरह आपको अगर चाहिए हो तो वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसे हटा देता हूँ। तो यहाँ से अब नेक्स्ट ऑप्शन है आपका ड्रॉ। ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आपको इंटरनेट की ज़रूरत होगी, तो इसके द्वारा आप ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अब नेक्स्ट ऑप्शन है आपका ओवरले। ओवरले के द्वारा दोस्तों आपको अपनी वीडियोज़ या फ़ोटोज़ वगैरह जो भी चाहिए हो आप एक्स्ट्रा ले सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मैं ये ही ऐड कर देता हूँ एग्जांपल के लिए, ठीक है। तो इसी, इसी तरह से आपको अगर अपनी वीडियोज़ का या चैनल का लोगो वगैरह अगर ऐड करना है तो वो साइड में आप कर सकते हैं। देखिए आप कहीं भी जैसे भी रखना हो तो आप अपने वीडियोज़ वगैरह भी अगर आपको चाहिए तो वीडियो वगैरह भी यहाँ से ले सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं ये वीडियो ले लेता हूँ, ठीक है। ये वीडियो लिया और ये छोटा किया, और जहाँ भी अगर आपको वीडियो के ऊपर अगर वीडियो रखना है तो इस तरह से यूज आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है इफेक्ट। इफेक्ट में दोस्तों आपको ये पहले डाउनलोड करने होंगे। मेरे पास कुछ इफेक्ट्स हैं, जैसे कि आप अपनी वीडियोस के बीच में क्या इफेक्ट देना चाहते हैं। ये देखिए ये कैमरा का इफेक्ट है, यहाँ पर कुछ ब्लर इफेक्ट वगैरह यूज़ हो रहे हैं, ये एक नेक्स्ट इफेक्ट, और ये काफ़ी गजब के इफेक्ट हैं। इस एप्लीकेशन में आपके लिए एक से बढ़कर एक इफेक्ट मिल जाते हैं।
और इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट ऑप्शन है आपका फिल्टर्स का। फिल्टर्स तो आप समझ से समझ ही सकते हैं कि किस तरह के फिल्टर्स होते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए फिल्टर्स वगैरह अगर अपनी वीडियोज़ में यूज़ करना है, अपनी वीडियोज़ को और भी ज़्यादा बेस्ट बनाने के लिए, तो आप इनका यूज़ करके देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपका फॉर्मेट है। फॉर्मेट में दोस्तों अगर आपके लिए अपनी वीडियोज़ को 960 रेशो में बनाना है या फिर आपको स्क्वायर रेशो में बनाना है, फोर थ्री रेशो में बनाना है, जिस रेशो में अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो वो उस रेशो को आपको पहले सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद आपको सिंपल एक्सपोर्ट पे कर देना है, तो उस रेशो की वीडियो आपकी आ जाएगी एक्सपोर्ट होने। तो उस रेशो की वीडियो आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपनी वीडियो की स्क्रीन साइज कर चेंज कर सकते हैं। अगर आपको फिट स्क्रीन ही चाहिए तो आप फिट ऑप्शन भी रहने दीजिए और एक्सपोर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका कैनवास। कैनवास में दोस्तों जैसे कि मान लीजिए आपका ये वीडियो है, ठीक है, जैसे कि नेक्स्ट इस वीडियो में आपके लिए बैकग्राउंड में क्या देना है। बैकग्राउंड मतलब ये जो ब्लैक स्क्रीन साइड की दिख रही है इसको आपको किस तरह से रखना है, तो आप बैकग्राउंड में कोई भी इमेज वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको इस वीडियो को अनसेलेक्ट करना है और कैनवास का यूज़ करना है, तो कैनवास में जैसे कि आपको बैकग्राउंड में कोई कलर वगैरह लेना है या फिर कोई बैकग्राउंड में इमेज वगैरह लेना है या ब्लर ही रखना है, अगर कोई वीडियो वगैरह है तो अगर आप उसको ब्लर करना चाहते हैं तो ब्लर भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं कलर लेना चाहूँगा और यहाँ से मैं कोई एक कलर ले लेता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर ये कलर ले लेता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं वीडियो तो सेम वही है, बस इसका बैकग्राउंड जो कलर है वो चेंज हो गया है। तो यही है दोस्तों कैनवास ऑप्शन। एडजस्ट पे दोस्तों जैसे कि आपकी जो वीडियो जहाँ पर सिलेक्ट है उस वीडियो को अगर आप फिल्टर यूज़ करना चाहते हैं तो फिल्टर्स आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी उनका कलर वगैरह चेंज करना हो तो आप वो कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। अब इसके बाद में एडवांस कुछ आ जाते हैं, वो हैं आपके वीडियो या कोई भी इमेज वगैरह आपने यहाँ पर ली है तो उसको जब आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर कुछ और भी एक्स्ट्रा ऑप्शन आ जाते हैं। तो इनका क्या यूज़ है यहाँ पर दोस्तों, जैसे कि आप अपने वीडियो को जहाँ से भी कट करना चाहते हैं तो स्प्लिट ऑप्शन से वहाँ से आप उसके दो पार्ट कर सकते हैं, यानी वहाँ से आप उसे कट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कि हमारा ये पार्ट अलग हो गया और ये पार्ट अलग हो गया, यानी हमारी वीडियो कट हो चुकी है, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि अब हम दोबारा इस वीडियो को सिलेक्ट करते हैं तो देख सकते हैं कि नीचे वापस वही ऑप्शन आ जाते हैं। तो इसमें सेकंड जो ऑप्शन है वो है स्पीड। स्पीड ऑप्शन को समझने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो का यूज़ करेंगे। जैसे कि आपका ये वीडियो है, इसे जब हम प्ले करते हैं तो देख सकते हैं कि आपकी वीडियो किस तरह से प्ले हो रही है, ठीक है। अब आप चाहें तो इस वीडियो को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपका स्पीड ऑप्शन जो है इसे सिलेक्ट करने पर आपकी जो स्पीड है वो कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि आपको इस इसकी स्पीड डबल करना हो या पाँच गुनी करना हो, जैसे कि मैंने फाइव एक्स पर रख लिया है और ओके कर दिया है। और आप देख सकते हैं वीडियो हमारी काफ़ी छोटी हो गई है क्योंकि हमने इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट कर दी है और इसे प्ले करके देखते हैं। ये देख सकते हैं वीडियो की स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गई है। तो मैं इसे अंडू कर देता हूँ और यहाँ से अब दोस्तों इसे मैं वापस सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एनिमेशन का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन एनिमेशन, आउट एनिमेशन और कॉम्बो। तो यहाँ से जैसे कि आपकी जो वीडियो सेलेक्ट है उसके स्टार्ट में आप क्या एनिमेशन देना चाहेंगे, यानी अपनी वीडियो को किस तरह से स्टार्ट करना चाहेंगे, तो इन एनिमेशन में आप वो इफेक्ट दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये वाला एनिमेशन मैंने दिया तो आपने देखा कि किस तरह से हमारा वीडियो अभी आया था, यानी शो हुआ था स्टार्ट में। तो यहाँ से मैं जैसे कि कोई भी एनिमेशन अगर देना चाहूँ तो उसे सेलेक्ट करने के बाद जब हम प्ले करेंगे तो पहले मैं इसे ओके कर देता हूँ और प्ले करके एक बार दिखाता हूँ।
तो ये देखिए हल्का सा एक रोटेट होकर हमारी वीडियोस आई थी। तो ये है इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन, ठीक है। इसी तरह से आउट एनिमेशन में देना हो तो आउट एनिमेशन में भी दे सकते हैं। और उसके द्वारा कॉम्बो में अगर आपको देना है कि इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन दोनों में ही एक ही एनिमेशन आए तो आप एक बार में ही वो सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब आपकी वीडियो सेलेक्ट है। नेक्स्ट है आपका स्टाइल। स्टाइल को आपको यहाँ पर पहले आप कुछ ये जो ऑप्शन है पहले आपको डाउनलोड करने होंगे और डाउनलोड करने के बाद इनका यूज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट ऑप्शन है आपका डिलीट। जो भी वीडियोस या इमेज आपने ली है उसे सेलेक्ट करने के बाद आप डिलीट भी कर सकते हैं। वॉल्यूम अगर आपका इसका इंक्रीज करना है, जैसे कि यहाँ पर आपका जो नॉर्मल है हंड्रेड तक आपका लगभग ये नॉर्मल रहता है, उसके बाद आपको पाँच गुना बढ़ाना है या और भी ज़्यादा करना है या कम करना है आपका वॉल्यूम, अगर आपको हाई लग रहा है तो आप अपने वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा है एक्सट्रैक्ट ऑडियो। आपका ये जो वीडियो है, इस वीडियो का आपका जो ऑडियो है उसे आप एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, बाहर करना चाहते हैं तो वो आप एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि इस वीडियो को हमने सेलेक्ट किया और एक्सट्रैक्ट ऑप्शन पर सेलेक्ट क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो ऑडियो है इस वीडियो का वो बाहर आ चुका है। और अब ये जो ऑडियो आपने सेलेक्ट किया उसके बाद में आप इस ऑडियो के साथ में क्या-क्या कर सकते हैं तो वो यहाँ पर आपके सामने आ जाते हैं। जैसे कि ऑडियो को अगर आपको हाई करना हो तो, या फिर आपको डाउन करना हो, अगर आपको ऑडियो को स्टार्ट में आपको फैट के फेड इन के साथ में स्टार्ट करना हो या फेड आउट के साथ में आपको देना हो तो यहाँ से ले सकते हैं। अगर आपने ऑडियो को यहाँ से आपको स्प्लिट करना हो तो वो स्प्लिट भी कर सकते हैं, यानी कट कर सकते हैं। वॉइस में अगर आपको कोई भी ऑडियो है तो उसमें आपको इफेक्ट वगैरह देना हो तो इफेक्ट पहले आपको डाउनलोड करने होंगे, उसके बाद आप ये यूज़ कर सकते हैं। ऑडियो को आपको डिलीट करना हो या ऑडियो की स्पीड भी आप इसकी कवर कर सकते हैं। जैसे कि वीडियो के बराबर में तो इसकी ऑडियो है ही, अगर आप केवल ऑडियो की स्पीड ही अकेली बढ़ाना चाहते हैं तो वो ऑडियो की स्पीड भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं नॉर्मल कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपनी ऑडियो को अपने हिसाब से इसकी स्पीड भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो कि हमारे लिए किसी दूसरी एप्लीकेशन में ऐसे इफेक्ट और ऐसे फीचर्स नहीं मिल पाते। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट है हमारा कॉपी। अगर आप इसको कॉपी करना चाहते हैं, डबल करना चाहते हैं तो इसको कॉपी भी कर सकते हैं। इसे अंडो कर देता हूँ। अब वापस हम अपनी इस वीडियो को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से हमारा रिकवर ऑडियो, अगर आपका रिकवर करना है, जैसे म्यूट कर दिया है या फिर इसका ऑफ हो चुका है तो आप इसे रिकवर भी कर सकते हैं। ये देखिए ऑडियो एक्सट्रैक्टेड, जो आपने ऑडियो एक्सट्रैक्ट किया था तो आप उसे वापस अपनी वीडियो के साथ में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं एक्सट्रैक्ट अगर आप करते हैं तो बाहर पहुंच जाता है और आपका ये जो एक्सट्रैक्ट का सॉरी ये जो वॉल्यूम का जो ऑप्शन है ये हाइड हो जाता है। आप इसे रिकवर करना चाहते हैं तो वापस रिकवर भी कर सकते हैं और अपना जो ऑडियो है वापस वीडियो के साथ में ऐड हो जाता है। अब इस वीडियो को हम वापस सेलेक्ट करते हैं और नेक्स्ट फीचर्स है हमारा रिमूव बैकग्राउंड। रिमूव बैकग्राउंड के द्वारा आप किसी वीडियो का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं अगर सिंगल ऑब्जेक्ट अगर किसी वीडियो में है तो। तो जैसे कि दोस्तों इसमें तो काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट हैं, फिर भी मैं इसके इसका यूज करके देखना चाहूँगा। तो रिमूव बैकग्राउंड का ऑप्शन पर मैंने क्लिक किया और यहाँ देख सकते हैं कि रिमूव बैकग्राउंड का ये जो टाइमिंग चलने लगी है और यहाँ पर जैसे कि हंड्रेड हो जाएगी तो देखते हैं इसके साथ में क्या होता है।
तो देख सकते हैं कि हमारी वीडियो का जो बैकग्राउंड है किस तरह से रिमूव हुआ है। इसकी जो ज़मीन का कलर है केवल वही रिमूव हुआ है और उसके बाद इस वीडियो में जो भी इसमें रन हो रहा था वो सब इसने डिटेक्ट किया और बैकग्राउंड को रिमूव कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे अंडो कर देता हूँ और यहाँ से अब आपका जो वीडियो सेलेक्ट है उसके बाद आप अपनी वीडियो को क्रॉप कर सकते हैं। एडिट का ये जो ऑप्शन है इसके द्वारा आप अपने वीडियोस को जैसे कि रोटेट करना चाहें तो रोटेट कर सकते हैं, मिरर करना चाहें, पलटना चाहें पलट सकते हैं, या क्रॉप अगर करना चाहें तो आप अपने वीडियोस को जितना साइज़ में आप लेना चाहते हैं उतना साइज़ आप अपनी वीडियोस की ले सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मान लीजिए मैंने इतना साइज़ ले लिया है, या फिर जो भी आपको नीचे रेशो भी दिए गए हैं, रेशो अगर आपको लेना हो तो वो रेशो के हिसाब से भी आप अपनी वीडियोज़ को कट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर ये जो डॉट्स दिए गए हैं, डॉट्स के द्वारा आप अपने वीडियो को कितना रोटेट करना चाहते हैं, घुमाना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ से रोटेट करके अपनी वीडियोज़ में ले सकते हैं, ठीक है। वापस अपने वीडियोज़ को सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से अब आपका नेक्स्ट जो ऑप्शन है फिल्टर्स। फिल्टर्स में आप देख ही सकते हैं कि अपने वीडियोस में जो भी फिल्टर्स वगैरह ऐड करना हो तो पहले आपको डाउनलोड करने होंगे। इसमें कई सारे फिल्टर्स हैं तो इनका यूज़ करना है तो पहले डाउनलोड कीजिए और यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं क्रॉस कर देता हूँ नन और ओके कर देता हूँ। नेक्स्ट है आपका एडजस्ट, तो यहाँ से आप अपने वीडियोज़ का या इमेजेस का कलर एडजस्ट कर सकते हैं। एनहेंस में दोस्तों यहाँ से आप अपने फेस को डिटेक्ट कर सकते हैं या फिर अपनी बॉडी को साइज और शेप अगर आपका कुछ आउट लग रहा है तो वो आप अपनी बॉडी को और फेस को कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका मास्क। मास्क में दोस्तों आपके वीडियोस में अगर आपको पहले इसका यूज़ करना है तो पहले डाउनलोड करने होंगे, इस पर भी पार्टिकुलर वीडियोस अलग बनेंगी, तब आप ये धीरे धीरे समझ पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आपकी वीडियोस पर कोई सिंगल कलर की वीडियोस है तो आप उसका बैकग्राउंड रिमूव करना है तो आप क्रोमा की के द्वारा कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों पहले आपको पिक कलर करना होगा, जैसे कि पिक कलर यहाँ से हमने इस पिक कलर का ऑप्शन को सेलेक्ट किया और जैसे कि आपको कौन सा कलर आपको रिमूव करना है, जैसे कि आपको ब्लू कलर रिमूव करना है तो जैसे कि मैं ब्लू कलर पर सेलेक्ट करता हूँ, ये देखिए ब्लू कलर पर यहाँ पर सेलेक्ट हुआ और उसके बाद आपको इंस्टेंट, ये देखिए ब्लू कलर आपका जितना भी आपने सेलेक्ट किया है कलर तो वो आप रिमूव कर सकते हैं। तो काफ़ी चीज़ें इस वीडियो में ब्लू है, इसलिए काफ़ी ब्लू कलर जो है वो हटा रहा है ये एप्लीकेशन, ठीक है। इसे मैं रीसेट कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपकी वीडियो अब सेलेक्ट है, ओवरले में दोस्तों आपकी वीडियो को, इसी वीडियो को आपको नेक्स्ट नीचे साइड में आपको नेक्स्ट टाइमलाइन में अगर आपको ऐड करना है तो वो वीडियो को आप ओवरले के तौर पर भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ देख सकते हैं कि ये वीडियो नीचे के साइड लेयर में आ चुकी है। तो इस वीडियो को अगर आप लेयर के रूप में यूज़ करना चाहते हैं, लेयर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। और तो वापस मैंने ये अंडू करके अपने वीडियो को वहीं पर ले आए हैं। वापस अपने वीडियो को सेलेक्ट करेंगे और इसे हम पहले एक वॉइस को डिलीट कर देते हैं और यहाँ से अपने वीडियो को वापस सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हमारे वापस ये ऑप्शन आ जाते हैं। मास्क के बाद, ओवरले के बाद फिर आपका रिप्लेस। रिप्लेस में आपकी जैसे कि इस वीडियो के अलावा कोई आप दूसरी वीडियो चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मैं इस वीडियो को ले लेता हूं और कंफर्म कर देता हूं, ठीक है। तो देख सकते हैं कि आपका वो वीडियो हट गया और दूसरा वीडियो यहाँ पर आ चुका है। तो रिप्लेस बटन से आप किसी भी वीडियो या इमेज वगैरह को भी ले सकते हैं उसकी जगह पर। स्टेबलाइज दोस्तों ये ऑप्शन है दोस्तों, अगर आपका कोई भी वीडियो अगर आपने शूट किया है तो उस वीडियो में अगर काफ़ी ज़्यादा अगर आपकी वीडियो हिल रही है तो आप उसे स्टेबलाइज कर सकते हैं। तो स्टेबलाइज कितना करना है आप अपने हिसाब से इनका यूज़ करके देखेंगे तब ये आप समझ जाएंगे।
इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपका ये जो वीडियो है उसे हम वापस सेलेक्ट करेंगे। स्टेबलाइज के अलावा दोस्तों अब आपका ऑप्शन है ऑपेसिटी। ऑपेसिटी में आपका कलर कितना रखना है वो कलर एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा है वॉइस इफेक्ट। वॉइस इफेक्ट आपको पहले डाउनलोड करने होंगे, उसके बाद अपनी ऑडियो में जो भी वीडियो की वॉइस हो या फिर अपना एक्स्ट्रा कोई भी ऑडियो वगैरह है तो आपको पहले वॉइस इफेक्ट डाउनलोड करने होंगे, उसके बाद इनका यूज़ कर सकते हैं। आपकी जो वीडियो है वीडियो को दोबारा कॉपी करना है तो डबल कॉपी करना है तो कॉपी के ऑप्शन से कॉपी कर सकते हैं। और वापस हम अपनी इस वीडियो को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अब हमारा नेक्स्ट जो ऑप्शन है रिवर्स। रिवर्स का ऑप्शन है दोस्तों, अगर आप अपनी वीडियोस को जैसे कि स्टार्ट से जहाँ से प्ले प्ले हो रही है आप उसको पलटना चाहते हैं पूरी वीडियोस को प्ले करने के टाइम पर, तो आप उसे रिवर्स भी कर सकते हैं। फ्रिज ऑप्शन है दोस्तों, जैसे कि आप ये जो वीडियो है इस वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद फ्रिज का ऑप्शन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपकी उस वीडियोस के बीच में एक इमेज बीच में आ जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब हम इसे प्ले करते हैं तो वीडियो जैसे ही चलते हुए रुक जाती है, यानी वो फ्रिज हो जाती है और जैसे ही इमेज खत्म होती है तो उसके बाद वीडियो ऑटोमेटिक प्ले होने लगती है। तो इसे भी मैं एंडो कर देता हूँ, वापस सेलेक्ट करते हैं और अब लास्ट ऑप्शन है ग्राफ्स। तो ग्राफ्स में दोस्तों पहले आपको इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद आप इसका यूज़ कर पाएंगे। तो ये है दोस्तों इस एप्लीकेशन के basic features. तो सबसे पहले दोस्तों आपको इसमें जो भी वीडियोस वगैरह edit करना है तो सबसे पहले इसके basic features को समझ लीजिए, जिससे कि आप इसको अच्छी तरह से चला सकें और समझ सकें कि क्या फीचर्स का यूज़ क्या है। तो यहाँ पर दोस्तों आशा करते हैं आपके लिए ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और वीडियो से कुछ नया जानने को मिला होगा। और दोस्तों अब आने वाले दिनों में इसके कुछ और भी नए tutorial आने वाले हैं, जिससे कि अगर आपके कोई और कमेंट हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे कि हम आपके नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट की जो भी रिक्वायरमेंट है आपकी वो पूरी कर सकें। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।